हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज मैं डिस्कस करने वाला हूं आप लोगों से भारत के उन राज्यों के बारे में जो स्वतंत्रता से पूर्व अस्तित्व में नहीं थे या उनका नाम नहीं था, यानी स्वतंत्रता के बाद गठित होने वाले राज्यों के बारे में और उनके किस वर्ष उनका गठन किया गया, इस पर संबंधित। तो चलिए हमारे साथ आप जुड़े रहिए। बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी हम लोग इन महत्वपूर्ण फैक्ट्स को समझेंगे। एग्जाम में इससे रिलेटेड कई बार प्रश्न पूछा गया है, तो आप लोग बड़े गौर से समझेंगे और वीडियो के अंत तक मेरे साथ रहेंगे तो ज़रूर एक महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन के साथ आपको आनंद आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, एक एक पॉइंट को हम लोग क्लियर करते चलेंगे। इस मैप में आप देख सकते हैं ये हमारे भारत का मैप है। मैं यहाँ पर इसको स्क्रॉल कर देता हूँ। ये पूरा का पूरा हमारे इंडिया का मैप है और इस मैप के माध्यम से हम लोग पूरे विश्व स्तर पर आप यहाँ पर चित्र में देख सकते हैं, ये पूरे भारत का मैप है और इस मैप को आप देख सकते हैं। उसके बाद आप समझेंगे कि इस मैप में आपने उन सारे पॉइंट्स को क्लियर करना है जो नए गठित राज्य हुए हैं। यहाँ पर एक एक राज्य आप, आप लोग देखते चलिए। राज्य और उनका गठन वर्ष। सबसे पहले आप राज्य की चर्चा करते हैं तो उसमें सबसे पहले जो गठित होने वाला आपका राज्य है वो है आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश, जी हाँ दोस्तों, भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। उन्नीस सौ तिरपन में एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को ऑफिशियली आंध्र प्रदेश राज्य अस्तित्व में आया। ये पहला भारत का राज्य था। स्वतंत्रता से पूर्व भारत में कुल चौदह राज्य थे, लेकिन उसके बाद जो राज्य हैं संख्या बढ़ती गई और फाइनली ओवरऑल हम लोग एंड में देखेंगे वर्तमान में कितने राज्य हैं। नेक्स्ट देखेंगे आप लोग, नेक्स्ट हमारा स्टेट बना महाराष्ट्र। गुजरात से अलग होकर के हमारा जो क्षेत्र है यानी गुजरात और महाराष्ट्र, पहले क्या था आपका, सिर्फ और सिर्फ एक महाराष्ट्र का क्षेत्र था, लेकिन महाराष्ट्र से गुजरात को अलग किया और गुजरात ओवरऑल आपका 1960 में 1 मई 1960 को आपका गुजरात और महाराष्ट्र दो राज्य अस्तित्व में आए। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका गुजरात है और यहाँ पर आपका महाराष्ट्र है। ये दोनों के दोनों स्टेट 1960, 1 मई 1960 को अस्तित्व में आए। 1 मई को आपको जानते हैं कि विश्व मजदूर दिवस पड़ता है, उसको आप आराम से याद कर सकते हैं, 1 मई 1960। नेक्स्ट देखेंगे नागालैंड। ये पूर्वोत्तर के राज्य हैं नागालैंड और ये काफ़ी फेमस है नागालैंड। यहाँ पर कई सारे आदिवासी जनजातियाँ रहती हैं और ये एक समय भारत के कुछ क्षेत्रों में प्रसिद्ध थे, बट इनको एक राज्य के रूप में दर्जा दिया गया उन्नीस में। एक दिसंबर उन्नीस आप डेट याद रख सकते हैं। हरियाणा हरियाणा आपका दिल्ली और उत्तर प्रदेश के बॉर्डर से लगा हुआ स्टेट है। एक नवंबर उन्नीस को हरियाणा को एक राज्य के रूप में दर्जा दिया गया। ये आपका पंजाब से अलग होता है और यही कारण है कि पंजाब और हरियाणा की जो राजधानी है वो चंडीगढ़। ये चंडीगढ़ पहले भी थी, अभी भी है, क्योंकि उस समय बंटवारा के बाद दो राज्य अलग बने तो इनका जो प्रशासनिक काम है वहीं पर चंडीगढ़ में ही संपन्न होता है। नेक्स्ट देखेंगे आपका हिमाचल प्रदेश 15 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश अस्तित्व में आता। 1971 आप जानते हैं कि भारत का बांग्लादेश से जो सिस्टम बना, यानी भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ पूर्वी पाकिस्तान को लेकर के, और 15 जनवरी भी एक डेट है आपकी, उसमें आपको थल सेना दिवस मनाया जाता। तो याद रख सकते हैं 15 जनवरी 1971 हिमाचल प्रदेश यानी हिमालय में, हिमालय के आंचल में यानी हिमालय की गोद में स्थित प्रदेश को हिमाचल प्रदेश बोलते हैं। मेघालय, मणिपुर और आपका त्रिपुरा, ये तीन स्टेट ऐसे हैं जिनको 21 जनवरी 1972 को एक अलग राज्य के रूप में दर्जा दिया गया। ये तीन राज्य आप याद रखिएगा, मेघालय, त्रिपुरा और मणिपुर। मेघालय आप जानते हैं कि सर्वाधिक वर्षा वाले स्थानों में प्रसिद्ध है। मौसिनराम पहले आपका चेरापूंजी हुआ करता था, मेघालय में मेघ आलय यानी मेघ जो बादल हैं जहाँ पर उनका घर है, बादल का भंडार है, उसको बोलते हैं मेघालय। मणिपुर आप जानते हैं कि केबुल लमजाओ एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क यहाँ पर स्थित है। त्रिपुरा ये तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य है। नेक्स्ट देखेंगे आप सिक्किम। सिक्किम भारत का सबसे कम आबादी वाला प्रदेश है और साथ ही साथ संविधान के अनुच्छेद दो ए इसी के लिए प्रसिद्ध है। छत्तीस, पैंतीस और छत्तीस में संविधान संशोधन इसी के लिए हुआ। पहले ये सह राज्य का दर्जा दिया गया और फिर इसको भारत का एक राज्य माना गया 1975 में। 26 अप्रैल 1975 की डेट आप याद रखिएगा। सिक्किम जो कि काफ़ी स्वच्छ है, जैव ईंधन के क्षेत्र में भी ये आत्मनिर्भर है और साथ ही साथ सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है। नेक्स्ट देखेंगे आप मिजोरम। मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, ये दोनों स्टेट 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को चर्चा में आए। उससे पहले अरुणाचल प्रदेश को लेकर के उसको नेफा बोला जाता था और इसी को लेकर के भारत और चीन के बीच 1962 में वार भी हुआ। 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को एक अलग से राज्य के रूप में हमारा अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम अस्तित्व में आए। नेक्स्ट देखेंगे गोवा। गोवा तो बहुत प्रसिद्ध है, सब लोग जानते हैं, गाना भी है ना गोवा वाले बीच पर। गोवा बहुत ही पर्यटन के लिए प्रसिद्ध है, बहुत छोटा सा है क्षेत्रफल उसका भारत में सबसे छोटा राज्य है गोवा आपका। और गोवा मुक्ति दिवस या गोवा की स्थापना दिवस 30 मई उन्नीस सौ सतासी को मनाया जाता है। गोवा आपका जो पुर्तगालियों का क्षेत्र रहा है और यहाँ पर सरकार द्वारा ऑपरेशन के माध्यम से गोवा को मुक्त कराया गया था और साथ ही साथ समुद्र के किनारे स्थित है ये। इसकी स्थापना 30 मई उन्नीस सौ सतासी को होती है। नेक्स्ट देखेंगे आप छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ यानी छत्तीस जो गढ़ों का प्रदेश है उसको बोलते हैं छत्तीसगढ़। एक नवंबर 2000 को इसकी स्थापना होती है, यानी अटल बिहारी वाजपेयी उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट देखेंगे आप हमारा है उत्तराखंड, यानी पहले जब बंटवारा हुआ उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड अलग हुआ तो उसका नाम था उत्तरांचल। 2006 में इसका नाम पड़ा उत्तराखंड। 9 नवंबर 2000 को इसकी स्थापना होती है। तीन आपके स्टेट आएंगे, मैं एक और आपको बताता हूँ, झारखंड। झारखंड आपका बिहार से अलग हुआ है, छत्तीसगढ़ आपका मध्य प्रदेश से और आपका उत्तराखंड उत्तर प्रदेश, यानी तीन स्टेट से ये तीन राज्य अलग किए गए हैं। और ये डेट आप याद रख सकते हैं एक नौ और पंद्रह, उन्नीस सौ पंद्रह इसकी कोड बन जाती है वन नाइन वन फाइव, ऐसे एक नौ उन्नीस सौ पंद्रह। सबसे पहले आपका जो बनता है वो बनता है आपका छत्तीसगढ़, फिर बनता है आपका उत्तराखंड और फिर बनता है आपका झारखंड। कज वन नाइन फिफ्टीन यानी उन्नीस सौ पंद्रह लिख लेंगे, एक नौ और पंद्रह जो पीछे का वर्ड है वो इससे मिला देंगे, सी यू जी इसकी कोड है। नवंबर का महीना है, एक नौ और पंद्रह दो हज़ार वर्ष है, यानी दो हज़ार जो बीसवीं सदी का अंतिम वर्ष था। नेक्स्ट और लास्ट आपका है तेलंगाना, जो उनतीसवें राज्य के रूप में जाना जाता है भारत का। वर्तमान में जो राज्यों की बात की जाए तो हमारे देश में ओवरऑल जो स्टेट्स की संख्या है ट्वेंटी एट है। आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि 2019 के बाद से आपका जम्मू एंड कश्मीर को अलग से यूटी बना दिया गया और इस यूटी की वजह से जो राज्य का दर्जा है, राज्य की संख्या है वो कम हो गई और यूनियन टेरिटरी की संख्या में वृद्धि हो गई। तो ओवरऑल जो हमारे स्टेट्स हैं वो 28 हैं वर्तमान में। उनतीस में राज्य के रूप में जब 2014 में 2 जून को अस्तित्व में आया तेलंगाना, तो उस समय ये संख्या उनतीस थी, फिलहाल 28 है। तो ये थी राज्य और उसके स्थापना से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी। आप इसको बड़े अच्छे से समझिए, चाहें तो इसको नोट डाउन कर सकते हैं। एग्जाम में इससे रिलेटेड एक प्रश्न पूछा जाता है, राज्य से संबंधित या बंटवारा से, सिक्किम से, गोवा से, साथ ही साथ क्षेत्रफल से डेमोग्राफिक पूछ ले या फिर स्थापना वर्ष, तो आप पूरे के पूरे पॉइंट एक साथ नोट कर लीजिए, बहुत हेल्पफुल होगा। आई होप कि आप लोग इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे।
वीडियो अच्छा लगता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही साथ आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बहुत ही बेहतर इन्फॉर्मेशन और बहुत सारे कंटेंट मैं आपको यूट्यूब के माध्यम से शॉर्ट छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल कराता हूं, जो कि आपके लिए एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होने वाली है। चलिए फिर मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जुड़े रहिए Exam lovers के साथ। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप जुड़ना चाहते हैं तो आप बिल्कुल जुड़ सकते हैं। GS lovers by Rajan Mahajan, ये बहुत महत्वपूर्ण टेलीग्राम चैनल है। यहाँ पर मैं आपको क्यूज बहुत सारे वीडियो फ्री में अवेलेबल कराता हूँ, तो ज़रूर ज्वाइन करें और बेहतर तैयारी को बनाए रखें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जुड़ने के लिए धन्यवाद।